हेलो फटेंट्स एमे स्कॉटर में आपका स्वागत हैं आज तर टॉप लोजी के बारे में इसका पूरा इस प्रीनेशन दे reb कि और डायग्राम कैसे बनाते हैं उसके बारे में और इसके ड़ाग्राम के बारे में भी जानेंगे तो इस डिबने रहे और स्प्राव और सेंट्रावर्क से होते हैं यहाँ पर आप देख सकते हो हमने एक बेशिक सा डाइग्राम यहाँ पर बनाए हुआ है यहाँ पर देखे जितने भी यहां पर सिस्टम आपको दिखाए दे रहे हैं यह केवल इस एक सिस्टम के साथ कनेक्ट है यहां पर नेटवर्क हो सकता है कोई सिस्टम हो सकता है हब हो सकता है या कोई दूसरा जो नेटवर्किंग डिवाइस होता है जैसे सिवीच वो भी हो सकता है त तो इस तरह से आप डाइग्राम बना लीजेगा और इस डाइग्राम के बारे में थोटा सा बता दीजेगा तो यहाँ पर यही इसकी डेफिनेशन थी The Central Network Device Acts as a Server and Other Devices Act as a Clients यहाँ पर जो सेंटर में जो भी डिवाइस होगा वो एक सरवर की तरह काम करेगा और जो दूसरे डिवाइस होगे वो क्या करेंगे क्लाइन की तरह काम करेंगे server का काम क्या होता है किसी भी request को लेना और उस request के ऊपर process करके response देना और जो client का काम क्या होगा request बेजना तो यहाँ पर इस तरह से आप इसको server भी बोल सकते हो और इनके जो दूसरे other devices यहाँ पर connected हैं यह एक client की तरह काम करते हैं चलिए हम इसके डिसए गगे के बारे में भी जान लेते हैं तो इसका पहला अडवांटेज क्या होगा इफ वन गेखल और डिवाइज फैल्स दैं उल अदर्स विल इस्टेल वर्क अगर किसी एक केवल के अंडर यहा किसी एक डिवाइज केंदर कुछ कमी आती है तो नेट वर्किंग में जितने भी दूसरे डिवाइस यहां पर लगे हुए हैं वो इसली अपना काम करते रहेंगे तो इसको हम देख सकते हैं यहां पर देखिए अगर यहां से यह केविल जो है यह डेमेज हो जाती है तो केवल यह जो सिस्टम है यही सिस्टम इससे कम्यूनिक पड़ेगा दूसरा यहां पर इसका एडवांटेज होता है नो डिस्रप्शन स्टू दा नेटवर्क वेन कनेक्टिंग और रिमूविंग डिवाइस अगर हम कुछ एक्स्ट्रा डिवाइस एड करना चाहते हैं या कोई डिवाइस को वहां से रिमू करना चाहते हैं अपने तो हम क्या कर सकते हैं इसके केबल को कट कर देंगे इससे क्या होगा कि जो दूसरे डिवाइस लगे हुए है उसके साथ यहां पर कनेक्ट कर देंगे तो नेटवर्क पर इसका ज्यादा परभाव नहीं पड़ता है चलिए अब हम इसका दूसरा डिस दूसरा एडवांटेज के बारे में देखते हैं तो दूसरा एडवांटेज होगा यहां पर यहां पर क्या होता है कि जो पूरा नेटवर्क होता है उसको केवल हम एक सिंगल डिवाइस के साथ कंट्रोल कर सकते हैं जो की सेंटर में लगा हुआ डिवाइस है चाहे हो हब हो सिविच हो उसके थुरू हम जितने भी आपर सिस्टम कनेक्टिड है उनको हम कंट्रोल कर सकते हैं नेक्स्ट हैं यहां पर within the star topology each device is connected to the central core with the help of cables then the chance of collision of data और रिलाटिवली लोवर यहां पर क्या होता है कि जितने भी डिवाइस होई से क्नेक्ट है अगर किसी टाइम यह लिए डीटा को सेंड कर रहा है थेक कुछी टाइम यह भी डेटा को सेंड कर रहा है तो आप देख सकते हो कि इस डिवाइस के लिए डेटा सेंड करने का जो मीडियम है वह अलग है तो यहाँ पर जो कोलिजन होता है वह उसका चांस बहुत ही कम हो जाता है तो यह भी एक इसका एडवांटेज होता है चलिए अब भी डिवाइस है वह भी communicate करना बंद कर जाएंगे यानि कि पूरा जो नेटवर्क है वो उसे affected हो जाएगा इव दा सेंटरल हब और सिविच फेल्स देन दा इंटायर जो सेंटरल डिवाइस को में दिवाइस है और हम उसे कोई दूसरी सिटी में रखा हुआ वहो सिस्टम को चानेक्ट करनें की कोशिश सकता है the distance between devices and the central hub or switch is limited by the length of the cables used to connect the devices यानि के जो cable की length हो सकती है central hub से लेकर और client system तक उसकी जो length होगी होगा एक limited उसमें होती है this can make it difficult to expand the network over a large area तो इससे क्या होगा अगर हम अपने network को large area में बहुत बड़े उसमें area में फैलाना चाहते है तो यह एक difficult हो सकता है क्योंकि यहां पर हम एक limited area में ही इसको setup कर सकते हैं next यहां पर इसका disadvantage होता है limited bandwidth the central hub or switch can only handle a limited amount of data at a time which can limit the overall bandwidth of the network यहां पर जो system लगा हुआ है center में वह एक time पर कुछ limited amount of data को हैंडल कर सकता है अगर हम एक time पर बहुत सारे devices के तुरूट डेटा को send करने लग जाए अपने server पर यानि कि जो system लगा हुआ है device में तो वह क्या करेगा उनको handle नहीं कर पाएगा लगा तो यह भी इसका क्या हो सकता है disadvantage हो सकता है तो आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही रखते हैं आज में हमने जाना की प्लाइक चैनल को सब्सक्राइब कर लिजएगा थैन्क्स वोचिंग